नमस्कार, स्वागत है आप सभी के इस YouTube channel vehicle TV पे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने दिल्ली व्हीकल का एप्लीकेशन नंबर ऑनलाइन किस तरीके से खोज सकते हैं, किस तरीके से सर्च या फाइंड कर सकते हैं और उसके बाद उसका एप्लीकेशन स्टेटस ऑनलाइन किस तरीके से चेक कर सकते हैं कि आपके दिल्ली व्हीकल का एप्लीकेशन स्टेटस क्या चल रहा है जो आपने एप्लीकेशन सबमिट की है आरटीओ में दिल्ली में। की कंप्लीट जानकारी आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। तो चलो दोस्तों, वीडियो आज की स्टार्ट करते हैं। इस वीडियो को आप लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। जुड़ना चाहते हो ऐसी ही जानकारी पाने के लिए इस चैनल से तो इसको सब्सक्राइब कर दीजिएगा। जैसे ही सब्सक्राइब आप करोगे, राइट साइड में घंटे के निशान आ जाएगा, उसको दबा दीजिएगा और ऑल पे क्लिक कर दीजिएगा। फायदा इसका ये होगा कि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूंगा उसकी जानकारी मिलेगी आपको सबसे पहले। तो चलो दोस्तों, वीडियो आज की स्टार्ट करते हैं। किसी भी सर्च इंजन में सर्च कर दीजिएगा परिवहन। उसके बाद जो सबसे ऊपर रिजल्ट आ रहा है होम परिवहन सेवा मिनिस्ट्री ऑफ रोड ट्रांसपोर्ट, इस पर क्लिक कर दीजिए। उसके बाद ऑनलाइन सर्विसेज पे क्लिक करें। अब व्हीकल रिलेटेड सर्विसेज पे क्लिक कर दीजिए। अब यहाँ पे स्टेट सेलेक्ट कर लीजिए, स्टेट या यूटी जो भी आपका। और जैसे ही आप करोगे इस तरीके से आपके सामने पेज, पेज ओपन होके आ जाएगा। अब जैसे हम दिल्ली का देख रहे हैं तो इस तरीके से ओपन होके आ गया है, तो यहाँ से हम क्लोज कर लेते हैं। अब यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शन दिख जाएंगे। अब अगर आपने पहले से ही रजिस्टर्ड कर रखा है इस साइट पे, लॉगिन पे क्लिक करें। अगर रजिस्टर नहीं कर रखा है तो रजिस्टर पर क्लिक करके रजिस्ट्रेशन कर लीजिएगा इस साइट पे, और उसके बाद लॉगिन पे क्लिक कीजिएगा और यहाँ पे यूजर आईडी डालिएगा, यहाँ पे पासवर्ड डालिएगा। ये जो कैप्चा वर्ड है इसको यहाँ पे डाल के सबमिट पे क्लिक कीजिएगा। और अगर आप पासवर्ड भूल गए हो तो फॉरगेट पासवर्ड पे क्लिक करके आप पासवर्ड रीसेट कर सकते हैं। तो मैं इन डिटेल्स को डाल के सबमिट पे क्लिक कर देता हूँ। अब जैसे ही आप लॉगिन करोगे इस तरीके से पेज ओपन होके आ जाएगा। तो यहाँ से हम क्लोज पे क्लिक कर देते हैं। आपके सामने इस तरीके से ओपन होके आ जाएगा। अब आपको यहाँ पे स्टेटस पे क्लिक करना है। जैसे ही आप स्टेटस पे क्लिक करेंगे बहुत सारे ऑप्शन आपके सामने ओपन होके आएंगे। अब आपको simply reprint e receipt slash forms पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे बाय रजिस्ट्रेशन नंबर वाइज इस पे ऑलरेडी क्लिक होके आ रखा है। अगर नहीं आता तो इस पे क्लिक कर दीजिएगा, यहाँ पे जो सर्कल है। उसके बाद यहाँ पे एप्लीकेशन टाइप में एप्लीकेशन सेलेक्ट कर लीजिए। एप्लीकेशन हमने यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया है। अब गाड़ी नंबर यानी व्हीकल रजिस्ट्रेशन नंबर डाल देते हैं। यहाँ पे जो चेसिस की लास्ट की पांच डिजिट है वो डाल देते हैं और उसके बाद सबमिट पे क्लिक कर देते हैं।
अब हमारे सामने इस तरीके से ओपन होके आता है रीप्रिंट रिसिप्ट। अब यहाँ पे जो ट्रांजैक्शन नंबर है, ये एप्लीकेशन नंबर आपको यहाँ पे दिख जाएगा। इसको कॉपी करके और यहाँ पे स्टेटस पे क्लिक करके Track Application Status पे क्लिक करके स्टेटस आप चेक कर सकते हैं। अगर पूरा आप जो पेमेंट रिसिप्ट है वो निकालनी है आपको तो ट्रांजैक्शन नंबर के नीचे ये जो नंबर है इस पर क्लिक कर दीजिए। उसके बाद जो पेमेंट रिसिप्ट है वो आपके सामने ओपन होके आ जाएगी। यहाँ पे भी आपको एप्लीकेशन नंबर दिख जाएगा, तो इसको कॉपी कर लीजिए। आप कहाँ कहीं पर आप नोट डाउन करना चाहते हो, लिखना चाहते हो तो वहाँ पे आप इसको लिख सकते हो। और उसके बाद आप यहाँ से भी चेक कर सकते हो जो मेन पेज है, और यहाँ अंदर जाके भी एप्लीकेशन स्टेटस ट्रैक कर सकते हो। तो यहाँ पे उस एप्लीकेशन नंबर को डालिएगा जो आपने लिखा है, और उसके बाद ये जो कैप्चा वर्ड है इसको यहाँ पे डाल के सबमिट पे क्लिक कीजिए। उसके बाद आपको पूरा स्टेटस इसमें दिख जाएगा कि आपकी जो एप्लीकेशन है उसका क्या स्टेटस चल रहा है। तो हमने सारा स्टेप जो है कंप्लीट कर दिया है। आरटीओ में by post, by speed post document भी भेज दिए हैं और यहाँ पे जो स्टेटस है कंप्लीट हो चुका है, अप्रूव भी हो चुकी है एनओसी और सारा प्रोसेस कंप्लीट हो चुका है। तो दोस्तों ये पूरा तरीका है। आज की इस वीडियो में मैंने आपको बताया कि आप दिल्ली व्हीकल का एप्लीकेशन नंबर ऑनलाइन किस तरीके से खोज सकते हैं, पेमेंट रिसिप्ट किस तरीके से आप निकाल सकते हैं, एप्लीकेशन का स्टेटस चाहे आपके, आपकी व्हीकल के एनओसी का हो, व्हीकल ट्रांसफ़र हो या अदर कोई भी एप्लीकेशन टाइप हो, तो उसका स्टेटस किस तरीके से आप ट्रैक कर सकते हैं कि जो आपके व्हीकल का एप्लीकेशन है उसका क्या स्टेटस चल रहा है। तो इसके बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन आज की इस वीडियो में मैंने आपको बताई है। अगर आप अदर स्टेट के हो या अदर यूटीज के हैं तो इसके रिगार्डिंग मैंने ऑलरेडी ट्रैक करने का तरीका बता रखा है, या इस वीडियो को भी देख सकते हो, इसमें भी ट्रैक करने का तरीका बता रखा है किस तरीके से आप ट्रैक कर सकते हो। या यहाँ पे भी आप डाल सकते हो चेक व्हीकल आरसी, ये आप डाल दीजिएगा तो सबसे ऊपर वीडियो आपको दिख जाएगी। तो इसको देख के भी आप अदर स्टेट या यूटीज का स्टेटस ट्रैक कर सकते हो। उम्मीद है दोस्तों वीडियो आज की आपको पसंद आई होगी। वीडियो अगर आज की आपको पसंद आई है तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। व्हीकल रिलेटेड और इन्फॉर्मेशन आपको चाहिए तो यहाँ पे सिंपली डाल दीजिएगा व्हीकल। तो व्हीकल रिलेटेड जितनी वीडियो हमने अपलोड कर रखी है, चाहे व्हीकल ट्रांसफर हो, vehicle HP terminate, vehicle duplicate RC, अगर आपका कॉमर्शियल या ट्रांसपोर्ट व्हीकल है तो उसकी फिटनेस, परमिट और भी काफ़ी व्हीकल रिलेटेड वीडियो हमने अपलोड कर रखी है।
और अगर आप लाइसेंस रिलेटेड इंफॉर्मेशन जानना चाहते हो तो ड्राइविंग लाइसेंस रिलेटेड भी हमने काफ़ी वीडियो अपलोड कर रखी है। यहाँ पे आप डाल दीजिएगा ड्राइविंग, तो चाहे लर्नर लाइसेंस हो, permanent DL, renewal, duplicate, address change, name change और अदर टाइप के जितने भी लाइसेंस हैं सबकी वीडियो हमने अपलोड कर रखी है। अगर आप डीएल रिन्यूअल की देखना चाहते हो तो सिंपली यहाँ पर डीएल रिन्यूअल डाल दीजिएगा, डीएल रिन्यूअल की वीडियो आपको दिख जाएगी। अगर आप vehicle transfer related information चाहते हो तो vehicle transfer डाल दीजिएगा, vehicle transfer की वीडियो आपको यहाँ पे दिख जाएगी। अगर आप दिल्ली लाइसेंस रिलेटेड देखना चाहते हो तो यहाँ पे दिल्ली डीएल डाल दीजिएगा, दिल्ली डीएल की भी वीडियो यहाँ पे आपको दिख जाएगी। जुड़ना चाहते हो हमारे इस चैनल से ऐसी ही जानकारी पाने के लिए तो इसको सब्सक्राइब कर दीजिएगा। जैसे ही सब्सक्राइब आप करोगे राइट साइड में घंटे के निशान आ जाएगा, उसको दबा दीजिएगा और ऑल पे क्लिक कर दीजिएगा। फायदा इसका होगा कि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूंगा उसकी जानकारी मिलेगी आपको सबसे पहले। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।